नमस्कार फेंड मैं हूँ लूसी और अपना चैनल लूसी स्क्रियेसांस में आप सबका स्वागत है आज मैं शिखाऊंगी बेसिक्स कार्ट का डाप्टिंग बनाने के लिए मैं जो मिजार्मेंट लिया हूँ वो है फूल लेंथ 24 इंच, वेस्ट राउंड 30 इंच, हीप राउंड 39 इंच, हेम राउंड 39 इंच यह मेरे हिसाब से मेजार्मेंट लिया हूँ अब आपका मेजार्मेंट लेना और मेरे थियोरी को फॉलो करना पहले हम एक सेंटर पॉइंट करेंगे, जो है 0, 0 पॉइंट से 2 cm पे मार्क किया, दो पॉइंट को जोड दिया, यह है 1 1 से हम फूल लेंथ लेंगे, 24 माइनस 1.5 इंच, कल टू 22.5 इंच, 1.5 इंच जो माइनस किया, 1 से हम 22.5 इंच पे मार्क किया यह है 2 आप हम 1 और 2 को जोइन करेंगे आप हिप राउंट का 1 फोट करेंगे, 39 दिवाइड बाइ 4 इकोल टू 9.75 इंच फिर 1 से हम 9.75 इंच पे मार्क किया, यह है 3 आप 1 फोर्थ हिप राउंट के साथ 0.5 इंच प्लास करेंगे, तो होगा 10.25 इंच 3 से लेफ्ट साइट पे 10.25 इंच पे पोइंच किया, यह हैं फोर्थ, 3 और फोर्थ पोइंच को जोड़ देंगे आप हम हम राउंड का 1 फोर्थ करेंगे, 39 डिवाइड बाइ 4 इकोल टू 9.75 इंच सेम उसी के साथ 0.5 इंच प्लास करेंगे, तो होगा 10.25 इंच 2 पोइंच से 10.25 इंच लेफ्ट साइट पे एक पोइंच किया, यह है 5, 2 और 5 पोइंच को जोड़ दिया और 4 और 5 पोइंच को जोड़ दिया लास्ट मेजानमेंट है वेस्ट राउंड, वेस्ट राउंड को 1 फोर्थ करेंगे, 30 डिवाइड 4 इकोल टू 7.5 इंच 0 पोइंच से 7.5 इंच लेंगे लेफ्ट साइट पे यह हो गया 6, 6 और 0 को जोइन किया, 6 पोइंट से 1.25 इंच एक्स्ट लेंगे यह है 7, 6 और 7 पोइंट को जोड़ दिया, यह है फोंट डाट के लिए, 7 और 1 पोइंट को हीप कार्ट स्केल से से शेप देंगे 6 को 1 और 7 लाइन के उपर सीप करेंगे, यह है 6, 1 1 और 6, 1 पोइंट का मिट पोइंट करेंगे, जो होगा 3.75 इंच, यह है 8 अब हम 6 और 7 का 1 पोइंट करेंगे, 6 और 7 का मिजर्मेंट है 1.25 इंच, इसका 1 पोइंट है 0.3 सम्थिंग 8 पोइंट से लेट साइड पे और राइट साइड पे 3 पोइंट सम्थिंग पे पोइंट करेंगे, जो होगा 9 और 10 8 पोइंट से 10 सम्थिंग डाउन करेंगे, यह है 11, 8 और 11 को जोइन किया, 9 और 11 और 10 और 11 को जोइन किया यह है फॉंट डाट, आप 7 और 4 को हीप कर्ब स्केल से से शेब देंगे यह होगा है बेसिक्स कार्ट का फॉंट पार्ट, 0 से 1 सी एम डाउन पे पोइंट करेंगे, यह है 12 0 पोइंट से हम 7.5 इंच पे मार्ग करेंगे, वह इसे फिर 2 इंच एक्स्टा लेंगे बैक डाट के लिए यह है 13 और यह है 14 अब हम 0, 13 और 14 इस तिनु पोइंट को एक साथ जोड देंगे 14 और 12 को हीप कर्ब स्केल से से शेब देंगे 13 को 12 और 14 के लाइन पे शिफ्ट किया यह 13 और 12 पोइंट और 13 और 1 पोइंट को मिट पोइंट करेंगे जो होगा 3.75 इंच यह है 15 आप 2 इंच जो एक्स्टा लिया है उसी को हम 1 फोर्थ करेंगे जो होगा 0.5 इंच 15 पोइंट से लेट साइट पे 0.5 इंच पे मार्क किया और राइट साइट पे 0.5 इंच पे मार्क किया यह है 16 और 17 15 पोइंट से 12 सीम डाउन पे एक पोइंट किया यह है बैक डाट लेंथ यह है 18 और 16 और 17 को 18 के साथ जोड दिया 15 अन 18 का जोइन करेंगे 14 अन 15 का मीट पॉइंट करेंगे दोनों का मीट पॉइंट है 3 इंच पे एहां 19 19 से 0.5 इंच लेप्ट साइड पे 0.5 इंच राइट साइड पे पॉइंट किया एहां 20 और एहां 21 19 से हम 11 cm डाउन करेंगे जो है बैक पार्ट का दूसरा डार्थ लेंद एहां 22 19, 20 और 21 इस तिनों पॉइंट को 22 के साथ जोड देंगे 3 पॉइंट के राइट साइड से हम 10.25 इंच पे मार्क करेंगे यह है 23 3 और 23 को जोइंट कर देंगे 2 और 5 का जो मेजर्मेंट है ओई मेजर्मेंट को हम 2 से राइट साइड पे पॉइंट करेंगे जो है 24 2 और 24 को जोइंट किया 23 और 24 को जोइंट करेंगे 23 और 14 को हिप कार्ट स्केल से जोइंट करेंगे शोफेंट यह है बेसिक स्कार्ट का डाप्टिंग पैटर्न यह अभी तक फाइनल पैटर्न नहीं है क्योंकि इसमें सेलाइमार्जी नहीं है अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए, कॉमेंट कीजिए सेर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और हाँ अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए मिलते आगले वीडियो में आज के लिए इतना ही